हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों यदि आपने कहानी चैनल बनाया है और कहानी वीडियो को वायरल करना चाहते हैं तो यह वीडियो ज़रूर देखिएगा। दोस्तों आज मैं जब YouTube को स्क्रॉल कर रहा था तो मुझे कहानी चैनल बनाने वालों से रिलेटेड एक अच्छी जानकारी मिली, वही चीज़ मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। तो दोस्तों शायद मुझे लगा कि यह चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाली है, तो इस वीडियो को मैं यहाँ पर आपको शेयर कर रहा हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अगर आप इस चीज़ को समझते हैं और अपनी वीडियो में इम्प्लीमेंट करते हैं इनकी तरह जो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, तो आपका फ़ायदा हंड्रेड परसेंट होने वाला है। दोस्तों यहाँ पे जिस चैनल के बारे में मैं बात कर रहा हूँ वह कहानी चैनल की तरह यहाँ पे वीडियो बनाता है, लेकिन वहाँ पे थोड़ी सी वो चेंजिंग करते हैं। थोड़ी सी चेंजिंग करने के बाद उनकी वीडियो वायरल होने लगी। पहले वो भी सभी लोगों की तरह वीडियो बनाते थे, जैसे hania voice बनाती हैं और आप सभी लोग बनाते हैं, उसी तरह की वो भी वीडियो बनाते थे। लेकिन जब उन्होंने थोड़ा सा बदलाव किया उसके बाद उनकी वीडियो चलने लगी। वही चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। यहाँ पे मैं आपको कोई ट्रिक नहीं दिखाने वाला हूँ, लेकिन उस चैनल पर जो हुआ है और जिसने जिसने वो चीज़ अप्लाई किया है, मैंने ये भी देखा, उनको देखकर बहुत सारे लोगों ने ये चीज़ अप्लाई किया और रिजल्ट उनको भी मिला है। तो मैंने सोचा अपने व्यूअर को क्यों ना बताया जाए ये चीज़ कि अगर आप ये चीज़ अप्लाई करते हैं, अगर आपकी वीडियो वायरल नहीं हो रही है तो शायद आपकी वीडियो वायरल भी हो सकती है। क्योंकि जब उनकी नहीं हो रही थी, उनकी hania voice की तरह वीडियो बनाने के बाद उनकी वीडियो नहीं वायरल हो रही थी, तो थोड़ा सा चेंजिंग करके जब उनकी वीडियो वायरल हो सकती है तो शायद आपकी भी हो सकती है। यहाँ पर आपको एडिटिंग में बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना, थोड़ा सा चेंजिंग करके आप अपनी वीडियो को वायरल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जिससे आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएं। तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम अपने चैनल में YouTube से रिलेटेड आपको सारी जानकारियां देते रहते हैं। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन में चलते हैं और उस चैनल के बारे में मैं आपको बताता हूं और सारी डिटेल्स उसके बारे में आपके साथ शेयर करने वाला हूं। दोस्तों यहाँ पे जो उस चैनल के साथ हुआ है बस आपको मैं वही बताने वाला हूँ। तो जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक चैनल को ओपन किया हुआ है। यहाँ पे इनका चैनल दो मंथ ओल्ड है। यहाँ पे इनकी ये वीडियो मैंने शुरुआत में देखी थी शायद, तो मेरे रिकमेंडेशन में आया तो मैंने देखा इनकी वीडियो वायरल हो रही थी, तो मैंने सोचा इस चीज़ को आपको बताना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं इनकी शुरुआत में वीडियो वायरल नहीं हो रही थी। ये जो व्यूज़ आए हैं इनकी एक वीडियो वायरल होने के बाद सभी वीडियो यहाँ पे अभी तो वायरल हो रही है, लेकिन जब इनकी वीडियो वायरल होने लगी उसके बाद यहाँ पे ये सब व्यूज़ आया था, शुरुआत में ये भी नहीं आया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये hania voice की तरह वीडियो बना रहे हैं, जैसे सभी लोग बना रहे हैं, सभी लोग बना रहे हैं उसी तरह का ये भी वीडियो बना रहे हैं। तो यहाँ पे इनको खास रिस्पॉन्स नहीं मिला जैसा कि सभी के साथ यहाँ पे हो रहा है। यहाँ पे ज़्यादा इनको रिस्पॉन्स नहीं मिला, कभी हज़ार, डेढ़ हज़ार, दस हज़ार इतने व्यूज़ आ जाते, फिर भी इनकी वीडियो डाउन हो जाती थी। फिर यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने डेली काम करना शुरू किया और डेली वीडियो डालते रहे। ये नहीं देखा व्यूज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, लेकिन इन्होंने डेली वीडियो डालना जारी रखा। इस चीज़ का इनको फ़ायदा भी मिला। यहाँ पे देख सकते हैं अभी आपको कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा होगा, आपको शुरुआत में समझ में आएगा, जब मैं अभी की वीडियो आपको दिखाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा सारी चीज़ें। यहाँ पे देख सकते हैं ज़्यादा इनकी खास वीडियो वायरल नहीं हो रही थी। तो यहाँ पे देख सकते हैं इतना ज़्यादा, यहाँ पे ये वाली वीडियो देखिए आप, हमेशा यह तीन चीज़ें याद रखना। तो यहाँ पे देख सकते हैं 1.3 मिलियन, जब कोई वीडियो वायरल होती है, ज़्यादा से ज़्यादा वायरल हुई वीडियो को आपका चैनल डिसाइड करता है आपका चैनल किस तरफ चलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इनकी एक वीडियो वायरल हो गई 1.3 मिलियन। तो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे आपको एक बात ध्यान रखना है, यहाँ पे ये चीज़ें समझना है। कहानी तो वैसे ही बना रहे हैं जैसे सभी लोग बना रहे हैं, यहाँ पे कोई बदलाव इन्होंने नहीं किया वीडियो एडिटिंग में, लेकिन यहाँ पे छोटा सा बदलाव इन्होंने किया है। यहाँ पे कहानी ना बनाकर इन्होंने क्या किया, मोटिवेशन वीडियो बनाना शुरू कर दिया। यहाँ पे देख सकते हैं मोटिवेशनल कोट्स, यानी मोटिवेशनल कोट्स मोटिवेशनल की तरफ इन्होंने अपने चैनल को ले जाना शुरू किया। तो यहाँ पे देख सकते हैं 1.3 मिलियन व्यूज आ गए। फिर यहाँ पे इन्होंने कहानी डाल दिया, कहानी डालने के बाद इनकी वीडियो पर व्यूज डाउन हुआ। यहाँ पे 1.3 मिलियन के बाद 2000 1000 व्यूज आ रहे हैं। तो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने थोड़ा यहाँ पे चेंजिंग किया, मतलब कहानी डालना शुरू कर दिया, जिसके बाद यहाँ पे इनकी वीडियो डाउन हो गई। तो यहाँ पे इनकी कोट्स वाली मोटिवेशन वाली वीडियो यहाँ पे चलने लगी थी। तो यहाँ पे क्या करते हैं, फिर यहाँ पे देख सकते हैं आप कहानी की वीडियो यहाँ पे देख सकते हैं डालने लगे। लेकिन यहाँ पे फिर से जैसे ही यहाँ पे इन्होंने मोटिवेशनल कोट्स यहाँ पे डाला, यहाँ पे देख सकते हैं मोटिवेशनल, तो यहाँ पे देख सकते हैं इनकी वीडियो पर छप्पन हज़ार व्यूज चले गए। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छी आदतें, यहाँ पे देख सकते हैं इन पे भी यहाँ पे व्यूज आया है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं इनकी हर वीडियो में मोटिवेशन टाइप का यहाँ पे कोर्स टाइप का सारा कंटेंट होने लगा। यहाँ पे समझना होगा आपको कि अगर आपकी कोई ऐसी वीडियो वायरल हो जाती जो मोटिवेशन हो या कुछ ऐसा हो जो लोगों को सिखाता हो, कुछ भी ऐसा आपकी वीडियो में वायरल होता है जब, तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपकी वीडियो उसी तरह की चलेगी। तो यहाँ पे एक चीज़ का इनको सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ, इस बात को ज़्यादा ध्यान दीजिएगा आप कि हो क्या रहा है। हिंदी स्टोरी या कहानी वीडियो hania voice जैसी बहुत सारे लोग बना रहे हैं, लेकिन मोटिवेशनल कोट्स कम लोग बना रहे हैं। मोटिवेशनल कोट्स बहुत कम लोग बना रहे हैं और कंपटीशन भी इसमें बहुत कम है, तो इसलिए इनकी वीडियो में यह फ़ायदा हुआ। तो यहाँ पे देख सकते हैं अब इन्होंने मोटिवेशनल वीडियो सारा डालना शुरू कर दिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं कोट्स मोटिवेशनल, देख सकते हैं हर टाइटल में इनके कोट्स मोटिवेशनल यहाँ पे यूज होने लगा। तो यहाँ पे इनकी वीडियो देख सकते हैं आप वायरल होने लगी, सभी वीडियो पे लाख, दो लाख, छः लाख इस तरह से व्यूज आने लगे। यहाँ पे देख सकते हैं इसी तरह से आपको भी समझना है कि अगर आप कहानी वीडियो बना रहे हैं तो कुछ अलग करिए, मोटिवेशनल टाइप बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन भी कम है।
आपकी वीडियो अगर वायरल नहीं हो रही तब इस चीज़ को आप ट्राई करिएगा, मेरा रिकमेंडेशन आपको यही रहेगा। तो यहाँ पे आपको समझ लेना है कि किस तरह से काम करना है। आपकी कोई वीडियो वायरल होती है, अगर मोटिवेशनल वीडियो वायरल होती है, किसी भी प्रकार की वायरल होती है, माता पिता से रिलेटेड वीडियो आपकी वायरल होती है, तो आप समझ लीजिए कि माता पिता से रिलेटेड ही आपके चैनल में वीडियो चलेंगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये चीज़ें आपको ध्यान रखना होगा। मोटिवेशनल यहाँ पे वीडियो इनके चैनल में यहाँ पे चलने लगे हैं। तो इसी चीज़ को मैं समझाने वाला था कि आप अगर ऐसे कंटेंट पर काम करते हैं जहाँ पे लाखों लोग ऑलरेडी काम कर रहे हैं, उस कंटेंट पर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपलोड हो रही है, तो वहाँ पे यूजर्स जो हैं बढ़ जाते हैं। तो इस चीज़ को समझना होगा। यहाँ पे मोटिवेशनल वीडियो डालने से इनको फ़ायदा हुआ क्योंकि यहाँ पे कम लोग बना रहे हैं ऐसे वीडियो, तो इनकी वीडियो वायरल होने लगी और यहाँ पे इनका अलग कंटेंट हो गया। तो यही चीज़ें मैं आपको समझाने वाला था। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको समझ में आई हो या कुछ सीखने को मिला हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।